Hello dear students, class ninth science के chapter 3 atoms and molecules के लेक्चर नंबर 2 में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है सरफराज और आज की इस वीडियो में, इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे लॉस ऑफ कॉम्बिने-, chemical combination के बारे में। प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको कुछ बेसिक टर्म्स के बारे में बताया था कि atoms क्या होते हैं, molecules क्या होते हैं। बिना कोई डेफिनेशन दिए एग्जाम्पल के साथ में सिंपल वर्ड्स में मैंने आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप वो वीडियो ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि उसमें मैंने बहुत सिंपल तरीके से आपको सारे टर्म्स के बारे में बताया है जो कि इस चैप्टर में यूज़ होने वाला है। ठीक, तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। अपन इस वीडियो में सबसे पहले देखेंगे कि केमिकल कॉम्बिनेशन के कौन-कौन से लॉज हैं। बेसिकली तो दो लॉज हैं, एक है law of conservation of mass और एक है law of constant proportion या डेफिनेट constant proportion. ठीक है, तो इन दोनों को इस वीडियो में अपन डिस्कस करेंगे। चलिए देखते हैं क्या चीज़ है। तो देखिए, जो law of chemical combination है ये दो तरह, अ, दो लॉज होते हैं एक्चुअली इसके। There are two main laws of chemical combination as established by, जो दो साइंटिस्ट के द्वारा एस्टेब्लिश किया गया है। एक का नाम है लेवॉइसर, दूसरे का नाम है जोस-, जोसेफ एल प्राउस्ट। ठीक, लॉ का मतलब होता है नियम। जब केमिकल कॉम्बिनेशन होता है, कुछ केमिकल्स का अगर कॉम्बिनेशन हो रहा है, रिएक्शन हो रहा है, तो वहाँ पर कुछ एक नियम होते हैं, कुछ रूल्स होते हैं जो वहाँ पर फॉलो हो रहा होता है। वो कौन-कौन से रूल है, यही अपन को पढ़ना है। तो दो रूल होते हैं, जिसमें से पहला होता है law of conservation of mass, दूसरा है लॉ ऑफ constant या डेफिनेट proportion. तो एक एक करके दोनों को डिस्कस करते हैं। तो देखो, सबसे पहले देखेंगे law of conservation of mass क्या होता है। कंजर्वेशन का मतलब होता है संरक्षित करना या फिर सुरक्षित करना, किसी भी चीज़ को सुरक्षित करके रखना। तो यहाँ पर लिखा हुआ है, according to the law of conservation of mass, matter can neither be created not destroyed in a chemical reaction, it remains conserved. Conserved का मतलब सुरक्षित रहना। जब कोई केमिकल रिएक्शन होता है तो उस केमिकल रिएक्शन के दौरान जितना मास पहले था उतना ही रिएक्शन के बाद में भी रहेगा। एग्जाम्पल में देखिए, एसिड मान लीजिए हमने लिया है 10 ग्राम और बेस को ले लिया है 5 ग्राम। अब इन दोनों का केमिकल रिएक्शन हुआ तो एक नया प्रोडक्ट फॉर्म हो गया यहाँ पर। अब जब आप देखोगे तो एसिड प्लस बेस मिला के 15 ग्राम होता है, तो जब आपका प्रोडक्ट फॉर्म होगा वो भी 15 ग्राम का ही होगा। इसका मतलब जो मास है वो सुरक्षित है। जो केमिकल रिएक्शन के दौरान जो भी मैटर का मास रहता है वो हमेशा सुरक्षित रहता है, जितना रिएक्टेंट में होगा उतना प्रोडक्ट में। अब रिएक्टेंट क्या होता है, प्रोडक्ट क्या होता है, ये सारा चीज़ मैं आपको फर्स्ट पार्ट में बता चुका हूँ इस फर्स्ट लेक्चर में। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा प्रीवियस वीडियो करके। रिकमेंड करूंगा मैं कि आप वो वीडियो ज़रूर देखिए, ठीक है, क्योंकि मैंने उसमें बहुत ही आसान तरीके से समझाया है और इस पूरे चैप्टर में ये सारे वर्ड्स आपको यूज़ होने वाले हैं। ठीक है, तो law of conservation of mass बहुत ही सिंपल था, मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि रिएक्शन के पहले जितना भी मास होगा मैटर का, रिएक्शन के बाद भी मास उतना का उतना ही रहेगा, कंजर्व रहेगा, सुरक्षित रहेगा, वो चेंज नहीं होगा। ओके, अगले लॉ में जाने से पहले यहाँ पर एक एक्सपेरिमेंट है इस चीज़ को प्रूव करने के लिए कि law of conservation of mass actually exist करता है, कोई हवा की बात नहीं है, ये एक्चुअली में होता है। तो देखिए यहाँ पर एक बीकर लिया हुआ है, इस बीकर में ऊपर की तरफ यहाँ पर एक कॉर्क लगा हुआ है जिससे कि कोई एयर ना अंदर आ सके ना बाहर जा सके, ताकि रिएक्शन में कोई डिस्टर्बेंस ना हो। यहाँ पर एक ट्यूब लिया हुआ है, ट्यूब के अंदर यहाँ पर डला हुआ है सोडियम कार्बोनेट और उसके अंदर बीकर के अंदर में एक यहाँ पर सोल्यूशन है और वो सोल्यूशन है कॉपर सल्फेट का। ठीक, तो आप क्या करेंगे, इस ट्यूब में जो क-, सोडियम कार्बोनेट है वो यहाँ पर बीकर में डाल दिया जाएगा और कॉपर सल्फेट के साथ में उसका रिएक्शन हो जाएगा। रिएक्शन हो जाने के बाद में ट्यूब यहाँ पर आपका खाली हो गया है और जो भी सोल्यूशन था, नया सोल्यूशन यहाँ पर रिएक्शन के बाद फॉर्म हुआ, ब्लू कलर का जो आपको दिख रहा है वो यहाँ पर बीकर के अंदर आ गया है। अब इस पूरे रिएक्शन के दौरान स्टार्टिंग में जो, अ, इन दोनों का, यहाँ पर ये जो पहले जो दो हमने यूज़ किया सोडियम कार्बोनेट और सल्फेट, इन दोनों का जो मास था वो 17 ग्राम था, अज्यूम करके चलते हैं 17 ग्राम था। तो जब रिएक्शन हो जाएगा तो रिएक्शन होने के बाद में भी इनका जो मास है वो 17 ग्राम ही रहेगा, 17 ग्राम से कम या ज़्यादा नहीं होगा। ठीक, यहाँ पर कुछ ऐसे कंडीशन सिचुएशन क्रिएट किए जाते हैं कि इनको कोई डिस्टर्बेंस ना हो, इस रिएक्शन में कोई भी डिस्टर्बेंस ना हो। जैसे कि ऊपर में कॉर्क लगा दिया गया ताकि एयर अंदर ना आए, ठीक है, कोई दूसरा चीज़ अंदर ना जा सके कि उसका वेट को डिस्टर्बेंस हो सके। तो ये एक्सपेरिमेंट कर किया गया है, अ, साइंटिस्ट लोगों ने किया है, तो एकदम परफेक्ट है। आप इसमें ये नहीं बोल सकते कि सर इसमें बीकर है, ट्यूब है, तो इनका भी कुछ ना कुछ मास होगा, होगा, लेकिन साइंटिस्ट ने ऐसा कुछ, अ, किया है कि उनने, उन्होंने केवल यहाँ पर जो, अ, रिएक्शन हो रहे हैं सोडियम कार्बोनेट और सोडियम, अ, कॉपर सल्फेट, केवल इनका ही मास उन्होंने अलग से निकाल के रखा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे क्या दिया हुआ है। अब अपन बात करेंगे सेकेंड लॉ के बारे में। सेकेंड लॉ है लॉ ऑफ कांस्टेंट और डेफिनेट proportion. ठीक, ये लॉ क्या बोलता है? लॉ में बोला है the law of constant proportion states that the elements are always present in definite proportion by mass in a chemical substance. ठीक है, बहुत सिंपल वर्ड्स में आपको समझाने की कोशिश करता हूं क्या बोल रहा है। जब कोई रिएक्शन होता है तो उस रिएक्शन में जो भी प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा है वो प्रोडक्ट फॉर्म तभी हो सकता है जब एक पर्टिकुलर किसी कांस्टेंट या फिक्स्ड proportion में दोनों चीज़ मिल रहे हैं या जितने भी चीज़ें हैं वो आपस में मिल रहे हैं। एग्जाम्पल लेते हैं वाटर का। वाटर में यहाँ पर दो एलिमेंट है, एक है हाइड्रोजन, एक है ऑक्सीजन। वाटर का केमिकल फॉर्मूला होता है एच टू ओ।
ठीक, अब H two O में हाइड्रोजन के यहाँ पर दो एटम है, क्योंकि H two लिखा हुआ है तो H प्लस H, दो हाइड्रोजन, दो एटम हो गए। अब ये, आ, वाटर जो है H two O, ये तभी फॉर्म होगा जब यहाँ पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का ratio one is to two होगा, इनका proportion sorry one is to eight होगा। इनका proportion अगर वन इज टू एट है तो वाटर का फॉर्मेशन होगा। अगर ये proportion डिस्टर्ब हो गया तो वाटर का फॉर्मेशन नहीं होगा। डिस्टर्ब होने का मतलब अगर हाइड्रोजन का मास ज़्यादा है और ऑक्सीजन का मास जितना होना चाहिए उससे अलग है, मान लीजिए हाइड्रो-, हाइड्रोजन यहाँ पर टू हो गया लेकिन ऑक्सीजन एट का एट ही है, तो वाटर का फॉर्मेशन नहीं होगा। अब ये वन इज टू एट क्या चीज़ है ये मैं आपको समझा देता हूँ। एटॉमिक मास, देखिए किसी भी चीज़ का एक मास होता है, ठीक है, जैसे कि आपका खुद का एक वेट होगा, मास होगा, मान लीजिए आप, अ, फोर्टी फाइव के जी के हैं या फिफ्टी के जी के हैं, जो भी है वो आपका वेट है। तो हम मास को, किसी भी चीज़ के मास को ग्राम या किलोग्राम में मेजर करते हैं। लेकिन जो एटम होता है, एटम का जो मास होता है उसको हम एटॉमिक मास बोलते हैं और उसको हम यू से डिनोट करते हैं, यू से रिप्रेजेंट करते हैं। तो हाइड्रोजन का जो एटॉमिक मास है वो होता है वन यूनिट या फिर वन यू, ठीक। उसी तरह से जो ऑक्सीजन होता है, ऑक्सीजन का एटॉमिक मास होता है सिक्सटीन यू. ये सारी चीज़ें डिटेल में आप आगे के चैप्टर्स में पढ़ेंगे, इसलिए अभी आप टेंशन लेने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। जितना मैं समझा रहा हूँ बस उतना समझ लीजिए कि हाइड्रोजन का एटॉमिक मास वन यू होता है और ऑक्सीजन का एटॉमिक मास सिक्सटीन यू होता है। अब यहाँ पर हमको फॉर्म क्या करना है, वाटर। वाटर के, का केमिकल फार्मूला एच टू ओ है, यानी कि दो एटम हाइड्रोजन के लगेंगे। एक एटम का जो मास है वो वन यू है, दूसरा हाइड्रोजन एटम का वन यू और ऑक्सीजन का जो, अ, एटॉमिक मास है वो है सिक्सटीन यू. तो इन दोनों को आप ऐड करो, हाइड्रोजन के दोनों एटम का मास को, तो वो हो जाएगा टू और ऑक्सीजन का सिक्सटीन, तो टू इज टू सिक्सटीन, ठीक है, ये रेशियो बन गया टू इज टू सिक्सटीन का। इसको आप लिख सकते हो टू बाई सिक्सटीन। तो टू बाई सिक्सटीन को जब आप सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करोगे, दोनों टू के टेबल से डिविजिबल है, आपका आंसर आएगा वन बाई एट, यानी कि वन इज टू एट। तो वाटर का फॉर्मेशन तभी हो सकता है जब हाइड्रोजन और ऑक्सीजन वन इज टू एट के रेशियो में मिलेंगे। अगर वन इज टू एट के रेशियो से अलग हो जाता है तो वाटर का फॉर्मेशन नहीं होगा, ठीक है, ये आपको याद रखना है, वहां पर वाटर का फॉर्मेशन बिल्कुल भी नहीं होगा। यही, अ, जो लॉ है ये बोलता है, यही लॉ है लॉ ऑफ कांस्टेंट और डेफिनेट proportion, कि कोई भी सब्सटेंस या कोई भी एलिमेंट एक डेफिनेट proportion में जब मिलेंगे तो एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट आपके सामने आएगा, पर्टिकुलर प्रोडक्ट या पर्टिकुलर सब्सटेंस आपके सामने बनेगा, ठीक है।
तो ये, ये वीडियो यहीं तक रहेगा। इस वीडियो में मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया है दोनों लॉज को, और टेक्स्ट बुक में भी आपके दिया हुआ है, आप चाहें तो टेक्स्ट बुक को भी पढ़ लीजिए। अगर कुछ डाउट आता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, आपके डाउट को कुल, अ, क्लियर करने की मैं पूरी कोशिश करूंगा। इसका सारा नोट्स आपको मेरे you-, a, WhatsApp channel और Telegram channel पे मिल जाएगा। दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। और जाते जाते ज़रूर बोलूँगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छा होगा लगा हो तो लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो का जो लिंक होगा वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।